इस वीडियो में हम लोग पी ब्लॉक के 10 टू 18 क्वेश्चन को कवर करेंगे। ये सेकेंड वीडियो है पी ब्लॉक 2020 मेंस के क्वेश्चंस के solution का। तो let us start. Question number tenth, the number of C L double bond O bonds in perchloric acid is. तो पहले हमें परक्लोरिक एसिड का फॉर्मूला देखना है। तो ये होता है एच सी एल ओ फोर और इसमें जो बॉन्ड होंगे C L O H double bond O double bond O double bond O. तो डबल बॉन्ड ओ बॉन्ड पूछ रहा है, ये थ्री हो गए, एक यहाँ पे, दूसरा यहाँ पे और तीसरा यहाँ पे। तो वी आर हैविंग थ्री, तो ये इसका आंसर हो जाएगा थ्री। इलेवेंथ पे आते हैं, the reaction of N O and N two O four at two fifty kelvin gives. ये पहले भी एक क्वेश्चन इसी टाइप का इसके फर्स्ट वीडियो में मिल चुका है, इसे फिर से मैं बताता हूँ। जो एन टू ओ फोर है it is actually two N O two. ये N two O four N O two का डाइमर होता है, राइट। और प्रॉपर्टी क्या मैंने वहाँ बताई थी, जो एन ओ टू है इसमें एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होता है जिसके कारण ये ब्राउन होता है, ठीक है। ये जो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है ये इसको पैरामैग्नेटिक बनाता है, इसको ब्राउन कलर देता है। वाइल जो एन टू ओ फोर है इसमें दो एन ओ टू आते हैं और उसका जो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है वो पेयर्ड हो जाता है। ये इसका अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन और एक और एन ओ टू, उसके अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन दोनों मिलके बॉन्ड बना के पेयर्ड हो जाते हैं। तो ये ब्राउन कलर होता है, ये कलरलेस हो जाता है। ये ऑलरेडी हमने कवर किया हुआ है इसके पहले वाले वीडियो में। अब फिर से आते हैं, इसका मतलब एन टू ओ फोर का रिएक्शन का मतलब दूसरे लैंग्वेज में एन ओ टू का रिएक्शन। तो N O two will react with N O to give you N two O three, यही इसका प्रोडक्ट आएगा। ओके, तो N two O three will be the answer in this case. The reaction of an inorganic sulphide X with dilute H two S O four generates a compound Y. कह रहा है इनऑर्गेनिक सल्फाइट है, देखो सल्फाइट होता है S O three two negative, ये सल्फाइट है। अब इसका काउंटर पार्ट कौन सा कटायन है ये नहीं पता है। इसको जब आप dilute H two S O four से ट्रीट करोगे तो dilute H two S O four is actually H plus. Okay, तो ये जो हमें देगा ये देगा एच टू एस ओ थ्री, यही प्रोडक्ट मिलेगा इसमें। तो बहुत चांसेस हैं वाई के, बाकी अब देखते हैं। The reaction of Y with N A O H, इस वाई का रिएक्शन एन ए ओ एच से करा रहे हैं तो गिव्स एक्स, ये वापस आपको एक्स दे रहा है। वापस इसको जब हम एन ए ओ एच से ट्रीट कर रहे हैं तो हमें पता है एसिड बेस रिएक्शन होगा और ये वापस आपको N A two S O three देगा और कह रहा है कि ये जो N A two C O three actual में एक्स है, एन ए ओ एच के साथ रिएक्शन से एक्स ये है। और फिर कह रहा है कि एक्स और वाई का रिएक्शन हो रहा है, reaction of X and with Y and water affords compound Z. तो देखते हैं अब रिएक्शन क्या है। तो ये है N A two S O three, okay, and H two S O three ये देगा N A H S O three, यही कंपाउंड है। इसको आप लिख सकते हो और H two O plus S O two, H two S O three is another name of S O two, aqua solution of S O two. Same चीज़ यहाँ पे भी है, ये S O two plus H two O लिख दें, इसीलिए इसका मतलब जो वाई है वो आपको एस ओ टू लेना है, तभी इसने कहा है कि वाई एंड वाटर, इसका मतलब इसको एस ओ टू से उसने रिप्रेजेंट किया है। ओके, तो ये H two O and S O two. तो अब हमारे पास सारी कहानी आ चुकी है। तो पूछा क्या है, वाई एंड जेड इज, तो Y will be S O two and Z is this N A H S O three, तो बी ऑप्शन इसमें हो जाएगा। नेक्स्ट आते हैं, chlorine reacts with hot concentrated N A O H produces X and Y. Compound X gives white precipitate with silver nitrate solution. तो देखो क्लोरीन का दो रिएक्शन होता है, सी एल टू का रिएक्शन ये अगर आप एन ए ओ एच के साथ करोगे डाइल्यूट कोल्ड, तो इसमें जो रिएक्शन आएगा ये एन ए सी एल आएगा plus N A O C L आएगा। और इसी को जब आप कंसनट्रेटेड से करेंगे एन ए ओ एच कंसनट्रेटेड, तो ये रिएक्शन आएगा N A C L plus N A C L O three आएगा। ओके, तो यहाँ पे इसके बारे में पूछा है, तो ये Y हो जाएगा और ये X हो जाएगा, तय है क्यों, क्योंकि यही कंपाउंड A G N O three के साथ ए जी सी एल का पी पी टी दे सकता है। तो यहाँ पे रिएक्शन जो होगा N A N O three plus A G C L, क्योंकि क्लोराइड आयन वाला ही देगा ए जी सी एल का पी पी टी, तो इसका मतलब ये X हो गया। तो कह रहा है the average bond order of C L and O in atom Y is, तो इसका एवरेज बॉन्ड ऑर्डर पूछा है। तो पहले तो अब इसका स्ट्रक्चर लिखना होगा, ये रहा वाई, तो इसका जो स्ट्रक्चर होगा C L O negative double bond O double bond O, ये इसका स्ट्रक्चर है N A C L O three का। एक ओ पे ओ माइनस, इसी के साथ एन ए प्लस अटैच होता है। तो इसके बॉन्ड ऑर्डर को काउंट करना है, तो बेसिकली यहाँ पर रेजोनेंस होंगे, इसके बीच में जो रेजोनेंस होगा वो इस तरीके से रेड यूज़ करता हूँ रेजोनेंस स्ट्रक्चर ड्रॉ करने के लिए। पहला resonance, this is C L double bond O, O minus double bond O, फिर इसका रेजोनेंस होगा और अगला रेजोनेंस ये इधर और ये यहाँ पे C L double bond O double bond O, O minus. तो कहने का मतलब है कि इसमें टोटल बॉन्ड्स जो हैं इस पोजीशन पे टू टोटल बॉन्ड काउंट करते हैं आप, यहाँ पे दो बॉन्ड हैं, यहाँ पे भी दो बॉन्ड हैं और यहाँ पे एक बॉन्ड है, तो total five bonds delocalise between थ्री पोजीशंस, इस तीन पोजीशन में यहाँ पे एक ये बॉन्ड नहीं है, यहाँ एक ऑक्सीजन, यहाँ एक ऑक्सीजन, इस तीन पोजीशन में पांच बॉन्ड को हमें डीलोकलाइज करना है। तो जो एवरेज आएगा वो five by three, five bond in three positions five by three, यानी वन पॉइंट सिक्स सेवन अप्रॉक्स। तो इसका आंसर यही हो जाएगा one point six seven six seven, this will be the answer. Heading for the next, the number of S single bond O, S O bond in S two O eight two negative and number of S S bond in rhombic sulphur are respectively. तो इसको करते हैं, इसमें पहले S two O eight two negative का स्ट्रक्चर देखते हैं। It is sulphur peroxy linkage आएगा इसमें, और दो ऑक्सीजन यूज़ हो गए तो छः बच गए, ये हो गया और ये हो गया। तो this is the entire part, right. तो S two O eight two negative. अब इसमें पूछा है एस ओ बॉन्ड कितने हैं, तो ये एक एस ओ बॉन्ड, दो, तीन, तीन जगह पे हैं बेसिकली, उसमें चाहे डबल हो या सिंगल हो, एक दो तीन, तो टोटल सिक्स एस ओ बॉन्ड्स हैं। ओके, तो ये एक तो सिक्स हो गया, और जो रोम्बिक सल्फर होता है ये एस एट है, it is actually S eight. तो एस एट का मतलब है दो डब्लू बनाना है, एक डब्लू और एक दूसरा डब्लू, इसको क्राउन टाइप का स्ट्रक्चर कहते हैं। तो एस हर कॉर्नर पे सल्फर बैठा हुआ है, यही है एस एट रोम्बिक सल्फर। तो इसमें टोटल कितने बॉन्ड्स होंगे काउंट करते हैं। एस सिंगल बॉन्ड एस, एक दो तीन four five six seven and eight, we are having eight bonds, right. तो six and eight B option will be there. Heading for the next, white phosphorus on reaction with concentrated NaOH. P4 का रिएक्शन हम कंसंट्रेटेड NaOH से करा रहे हैं in inert atmosphere of CO2 to give phosphine and compound X. बहुत फेमस रिएक्शन है ये, डिस्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन होता है इसमें P4 का, बहुत इंपॉर्टेंट है, NCERT का ही है एकदम। ये बनाएगा PH3 phosphine and NaH2 PO2, right. और X का यही X है हमारा, और इसका एसिडिफिकेशन करा दिया, H प्लस दे दिया, तो Na प्लस हट जाएगा और ये बन गया H3PO2, राइट. ये हो गया Y। तो पूछा है द बेसिसिटी ऑफ Y is, तो मैं आपको तीन इंपॉर्टेंट कंपाउंड बताता हूँ जो ऑफन पूछे जाते हैं फॉस्फोरस में। एक है एच थ्री पी ओ टू जो अभी है, इसका स्ट्रक्चर जो होगा P एक H एक ओ एच double bond O and H. तो इसमें एसिडिक हाइड्रोजन सिर्फ यही है, तो बेस के प्रेजेंस में यही रिमूव होगा, इसीलिए इसकी बेसिसिटी वन कही जाएगी, क्योंकि बेस के प्रेजेंस में सिर्फ एक हटेगा। कंडीशन ये होती है एसिडिक हाइड्रोजन की कि उसको इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट ऑक्सीजन के साथ अटैच होना चाहिए। जो हाइड्रोजन फास्फोरस से अटैच हो गया वो एसिडिक नहीं रहा, तो इसीलिए इसकी बेसिसिटी, बेसिसिटी जो हो जाएगी ये वन हो जाएगी। इन अ सिमिलर वे दूसरा आता है H three P O three, इसकी बेसिसिटी टू, इसमें दो ओ एच होंगे, एक एच डायरेक्ट अटैच होगा, एक ओ एच होगा और एक डबल बॉन्ड ओ, दो ओ एच है इसीलिए इसकी बेसिसिटी टू हो जाएगी। एंड ऐसे ही H three P O four की बेसिसिटी थ्री हो जाएगी, H three P O four, इसमें सारे हाइड्रोजन ऑक्सीजन से अटैच्ड हो जाएंगे। तो ये एकदम याद रखना है, यही तीन क्वेश्चन ऑफन पूछे जाते हैं। तो इसकी बेसिसिटी थ्री हो जाएगी, तो that's why ये पूछा गया था, इसका आंसर वन हो जाएगा। तो A option is correct. Next, arrange the following bonds according to their average bond energy in decreasing order. Okay, इसमें कॉन्सेप्ट ये है कि कार्बन जो होता है ये सेकेंड पीरियड का एलिमेंट है, और इसके साथ अगर सेकेंड पीरियड का एलिमेंट होगा लाइक फ्लोरीन, तो इन दोनों के बीच का डिस्टेंस बहुत पास-पास हो जाएगा और ये बॉन्ड बहुत मजबूत होगा। जब क्लोरीन आएंगे तो थोड़ा सा दूर हो जाएगा, क्योंकि क्लोरीन का साइज लार्ज है थर्ड पीरियड का होने के कारण, तो थोड़ा सा बॉन्ड लेंथ ज़्यादा, ब्रोमीन में और भी ज़्यादा, और आयोडीन में तो खैर बहुत ही ज़्यादा। तो इसीलिए इसका बॉन्ड एनर्जी सबसे हाई होगा, क्योंकि बहुत पास-पास जब होते हैं, ठीक है, न्यूक्लियस, इसका न्यूक्लियस और इसका न्यूक्लियस बहुत पास-पास जब होगा ना, तो इसको ब्रेक करना बहुत डिफिकल्ट होगा। इस केस में कार्बन का न्यूक्लियस यहाँ, क्लोरीन का यहाँ, ये थोड़ा सा दूर हो गया न्यूक्लियस, तो इसको थोड़ा सा आसानी से हम ब्रेक कर सकते हैं। तो न्यूक्लियस न्यूक्लियस डिस्टेंस जितना कम, बॉन्ड एनर्जी उतनी ही ज़्यादा। तो फ्लोरीन के केस में न्यूक्लियस टू न्यूक्लियस डिस्टेंस सबसे कम है, इसलिए बॉन्ड एनर्जी सबसे ज़्यादा है, और इस, इस केस में बॉन्ड एनर्जी बहुत ही कम होगी। तो that's why C option is correct in this case. Next आते हैं the acidic, basic and amphoteric oxides are. तो देखो एसिडिक जो होता है ये नॉन मेटल्स के ऑक्साइड्स होते हैं, ये नॉन मेटल होगा, नॉन मेटल के ऑक्साइड। बेसिक जो होंगे ये मेटल के होंगे, मेटल के ऑक्साइड्स। और जो एम्फोटेरिक होंगे ये एम्फोटेरिक मेटल के होंगे, उसमें जनरली बेरिलियम आता है, एल्यूमिनियम आएगा, पीबी आएगा, जिंक आएगा, कॉपर के भी कंपाउंड्स आएंगे। तो these are amphoteric metals. Mercury आएगा, तो ये सब एम्फोटेरिक मेटल्स हैं। तब शुरू करते हैं इसमें।
तो एसिडिक ये तो गायब क्योंकि मेटल का ऑक्साइड दे दिया। हाँ ये हो सकता है, ये नॉन मेटल का ऑक्साइड है, ये बेसिक होगा लिथियम, ये मेटल का ऑक्साइड है, और एल्यूमिनियम एम्फोटेरिक है। ओके, तो यही मैच कर जाएगा। तो बी ऑप्शन इज़ करेक्ट क्योंकि इस लिस्ट से एल्यूमिनियम पिक किया गया है और बाकी किसी में ये कॉम्बिनेशन नहीं मिलेगा। Now eighteenth, X melts at low temperature and is a bad conductor of electricity in both liquid and solid state. The X is, तो पहला चीज़ तो जो एक्स होना चाहिए इसको नॉन पोलर होना चाहिए, क्योंकि नॉन पोलर ही बैड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होता है, right. And melts at low temperature, melts at low temperature का मतलब है कि रूम टेम्परेचर के आसपास में ये लिक्विड हो तो बहुत अच्छी बात, तभी हम कहेंगे कि हाँ लो टेम्परेचर पर ही ये मेल्ट हो रहा है। तो मरकरी तो होता है, ठीक है, लेकिन ये कंडक्टर हो जाता है। मरकरी लिक्विड होता है रूम टेम्परेचर पे नो डाउट, लेकिन ये good conductor of electricity being a metal, तो ये ruled out. Z N S S I C, S I C तो कार्बोरेंडम है और जेड एन एस, ठीक है, इन दोनों की मेल्टिंग पॉइंट बहुत हाई है। ये तो कार्बोरेंडम है, आर्टिफिशियल डायमंड भी इसको कहते हैं, डायमंड लाइक स्ट्रक्चर होता है इसमें भी, जैसे डायमंड में क्रॉस नेटवर्किंग होती है वैसे इसमें भी क्रॉस नेटवर्किंग होगी, बस फ़र्क ये है कि डायमंड में हर पॉइंट पे कार्बन होता है, इसमें कार्बन और सिलिकॉन दोनों का कॉम्बिनेशन होता है। तो दैट्स वाई ये तो दो हज़ार ढाई हज़ार के आसपास पे जाके मेल्ट होगा। हाँ, सी सी एल फोर ये लिक्विड होता है रूम टेम्परेचर पे, तभी तो इसको हम ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में हर जगह सॉल्वेंट की तरह यूज़ करते हैं। जैसे याद करो B R two C C L four ऐसे हम लिखते थे, तो ये सॉल्वेंट की तरह यूज़ होता है क्योंकि रूम टेम्परेचर पे लिक्विड है। और ये नॉन पोलर भी है क्योंकि इसका जो डाइपोल मोमेंट है वो सारे के सारे कैंसिल हो जाएंगे। अगर आप एक सी एल को चार कार्बन से जोड़ दो टेट्राहेड्रली, तो इसका म्यू जीरो हो जाएगा क्योंकि सारे डाइपोल मोमेंट एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे। तो ये परफेक्टली मैच हो जाएगा D option. Okay, this much in this video, thank you.